Welcome to Pure Cooking. इस वीडियो में मैं हैदराबादी होटल्स में मिलने वाला khajoor की recipe share कर रही हूँ। देख सकते हैं आप इसका लुक कितना परफेक्ट बना है और देखिए कितना अंदर से अच्छे से पका है। अगर आप भी ये टेस्टी खजूर बनाना चाहते हैं तो सारे टिप्स को फॉलो करके बनाएं। देखिए इसका लुक कितना परफेक्ट आया और खाने में तो लाजवाब है। तो इसके लिए मैंने फ्लैट सरफेस पे 2 कप मैदा ऐड कर दिया है। इसमें 1 कप रवा ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे दोनों को, मैदे और रवे को। अब मैं इसमें 1/2 कप घी ऐड कर रही हूँ। 2 पिंच हम इसमें खाने का सोडा ऐड करेंगे और 2 टीस्पून मैं इसमें दरदरी पिसी हुई sounf ऐड कर रही हूँ। बस थोड़ा सा इतना पीसना है कि sounf के 2 टुकड़े हो जाएं, बस पाउडर नहीं बनाना है। और 1 टेबल स्पून मैं इसमें काटे हुए काजू ऐड कर रही हूँ और 1 कप शुगर, क्योंकि जो खजूर होता है वो बहुत ज़्यादा मीठा नहीं होता, बिस्किट टाइप होता है, तो इतनी शक्कर काफ़ी है। अगर आप बहुत ज़्यादा मीठा खाने की आदी हैं तो थोड़ी सी शक्कर और ऐड कर सकते हैं। और पाउडर शुगर डालने से क्या होगा कि ये जल्दी से घुल जाएगी पानी में, तो आटे का डो जो है बहुत अच्छा बनेगा। अब लास्ट में मैं इसमें 2 टेबल स्पून ऑयल ऐड कर रही हूँ ताकि जो क्रम्बली टेक्सचर है खजूर का वो हमें अचीव हो। अब थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके एक हार्ड डो यानी सख्त आटा हमें गूंद लेना है। अगर आप ये रेसिपी आटे से बनाना चाहते हैं तो मैंने ऑलरेडी उसकी रेसिपी शेयर की है, मैं लिंक शेयर कर दूंगी तो आप देख लें। थोड़ा सा फ़र्क आता है टेस्ट में, लेकिन वो हेल्दी होते हैं। अब देखिए ज़्यादा पानी बिल्कुल नहीं ऐड करना है क्योंकि जो शक्कर है उसकी वजह से भी मॉइस्चर आएगा इसमें, तो थोड़ा थोड़ा पानी डालें और इसीलिए शक्कर का पाउडर ऐड करना है ताकि वो जल्दी से घुल जाए और ज़्यादा पानी हम आटे में ना ऐड करें। थोड़ा थोड़ा पानी ही ऐड करना है। आप देख रहे हैं मैं थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर रही हूँ और मिक्स करते जा रही हूँ। हमें इसका एक हार्ड डो बनाना है, जैसे पूरी का होता है ना वैसा बिल्कुल। और ये बिल्कुल ऐसा गूंदा हुआ नहीं बनेगा क्योंकि इसमें रवा ज़्यादा है तो ये क्रम्बली ही होगा। तो आटे को मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब 10 से 15 मिनट के लिए हम इसको रेस्ट करने के लिए रख देंगे। बहुत ज़्यादा देर नहीं रखना है, नहीं तो जो रवा है वो घुलना शुरू हो जाएगा और हमें खजूर का जो टेक्सचर हमें चाहिए वो नहीं मिलेगा। अब देखिए 15 मिनट के बाद में मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है लो फ्लेम पर, क्योंकि हमें तेल गर्म चाहिए जब हम खजूर फ्राई करेंगे। अब हम इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे, बस काम करने के लायक हो जाए इतना ही। इसे ये गूंदना नहीं हमें रोटी की तरह, क्योंकि ये गूंदे भी नहीं जाएगा क्योंकि इसमें रवा ज़्यादा है। अब देखिए मैंने एक पेड़ा बना लिया है बड़ा सा और अब हम इसको पोर्शंस कर लेंगे। तो एक कमेंट आया था कि मैं फ्लोर पर बना रही हूँ, तो ये फ्लोर नहीं, मेरा ये किचन एरिया है, यानी कि प्लेटफॉर्म है, इसी पे मेरे घर में रोटी बनती है। क्वेश्चन आया था इसीलिए मैंने आंसर कर दिया। अब मैंने इसको चौकोर बेल लिया है। चौकोर इसलिए बेलना है क्योंकि खजूर जो बाहर हमें होटलों में मिलते हैं उसका शेप स्क्वायर का ही होता है। देखिए इतना ही हमें बेलना है, हाफ इंच जितना, ज़्यादा नहीं बेलना है। वैसे होटलों में तो और ज़्यादा मोटा मिलता है, लेकिन क्योंकि हर कोई ट्राई करता है तो मैंने इतना मोटा रखा है। इतना मोटा काफ़ी है अगर आप फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहे हैं। अब देखिए इसके हम स्क्वायर कट कर लेंगे।
देखिए मैं आपको निकाल कर बता रही हूँ कि इसकी इतनी मोटाई रखनी ज़रूरी है। अब जो बचे हुए आटा है उसको भी मैंने मिक्स कर लिया है और हम सारे इसी तरीके से खजूर फ्राई बना के रेडी कर लेंगे। अब मैंने तेल को चेक कर लिया है, तेल गर्म हो गया है। तो अब स्टोव की फ्लेम बिल्कुल मीडियम कर लें, मीडियम टू लो, और उस पर हम इसको फ्राई करेंगे क्योंकि खजूर जो है वो अंदर से मोटे होते हैं तो इसे फ्राई होने के लिए टाइम लगता है। तो बिल्कुल बैचेस में हम इनको फ्राई करेंगे। मैंने 5-6 पीसेस ऐड कर दिए हैं। जो मैं ऑयल यूज़ कर रही हूँ वो फल्ली का तेल है, पीनट ऑयल, इसीलिए ये झाग कफ आ रहा है, तो वरना नॉर्मल ऑयल में आप फ्राई करेंगे तो नहीं आएगा। अब एक 5 मिनट के बाद में हम इसको फ्लिप करेंगे क्योंकि अगर ये एक साइड पूरा फ्राई होने के बाद में आप दूसरी साइड फ्लिप करेंगे तो ये अच्छा नहीं फ्राई होगा। तो इसलिए थोड़ा सा ये जब फ्राई हो जाए एक साइड तो इसको फ्लिप कर दें और दूसरी तरफ भी फ्राई कर लें। तो जैसे मैंने कहा खजूर को बिल्कुल आराम आराम से आपने फ्राई कर लेना है, टाइम लगा के। और स्टोव की फ्लेम कभी भी आपने हाई नहीं करनी है, वरना जो अंदर से खजूर का टेक्सचर है वो कच्चा हो जाएगा खजूर और बाहर से फ्राई हो जाएगा। तो इसलिए बिल्कुल आराम आराम से आपने फ्राई करते जाना है। एक तरफ ये फ्राई हो जाए फिर इसको फ्लिप करें और फ्लिप करते हुए इसको अच्छे से क्रिस्पी होने तक हमें फ्राई कर लेना है। देखिए कितना अच्छा फ्राई हो गया है अब हमारा खजूर। तो हम इसको निकाल लेंगे। इसका कलर और टेक्सचर बिल्कुल वैसे ही आया है जैसे हम बाहर होटल्स में खाते हैं, हैदराबादी होटल्स में। तो ये निकाल के रख दें और आप इसको प्रिजर्व भी कर सकते हैं। अब एक बैच अच्छे से फ्राई हो गया है तो अब हम दूसरा बैच फ्राई कर लेंगे। अब यहाँ पे मैं आपको तोड़कर बता रही हूँ अंदर से कितना अच्छा पका है खजूर। देखिए सारी परतें कितनी अच्छे से बनी और कितना क्रम्बली टेक्सचर का ये बना है। अब सारे खजूर मैंने फ्राई कर लिए हैं तो अब हम इनको सर्व कर देंगे। बहुत ही टेस्टी खजूर बनकर तैयार हुए हैं। तो सारे टिप्स को फॉलो करके बनाएं। और सेम रेसिपी अगर आप गुड़ में बनाना चाहते हैं, गुड़ और आटे में, तो उसका भी मैं लिंक शेयर कर दूंगी, वो मैंने ऑलरेडी शेयर किया है। देखिए यहाँ पर मैं आपको बता रही हूँ कि इसका टेक्सचर कितना परफेक्ट आया है, लुक भी। और घर में बनी हुई चीज़ की तो बात ही अलग है, बहुत ही लाजवाब टेस्ट है। तो ज़रूर ट्राई कीजिए मेरी ये khajoor की recipe. और टेस्टी khajoor की recipe अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Pure Cooking चैनल को ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस के लिए। देखिए यहाँ पर मैं आपको बता रही हूँ कि कैसा जैसे बाहर का खजूर होता है वैसे ही लुक में आया है ये।